चे ये गैस कब और कैसे खतम होती है पताई नहीं चलता हे भगवान क्या इसका कोई हल नहीं? क्यूं एसे बढ़ बढ़ा रही हो? भगवान को बुलाओगी? तो क्या वो सिलेंडर लाकर देंगे? ऐसे मुझे क्यों गूर रही हो? इस तरह गैस खतम होना और हाथसों के लिए भगवान को नहीं बुलाना चाहिए हमें ही सावधानी बरतनी चाहिए आज का पेपर पढ़ाना इतने कामों के बीच इन सब को चेक करके याद रख पाना मुम्किन नहीं है हाँ मुम्किन नहीं है आज की भाग दोड़ बरी जिन्दगी में इन्हें याद रखना ना मुम्किन है लेकिन हमारी समस्या का एक समाधान है समाधान? ओरिंस द्वारा पेश किया गया गैस सेफटी डिवाइस यानि की हमारे जीवन का सुरक्षा कवच ये किस तरह हमारी हाथसो से रख्षा करके हमें बचाएगा? ये हुई न बात इसका नाम है गैस सेफटी डिवाइस हमारे जीवन का सुरक्षा कवच आग से होने वाले हाथसो को रोक कर हमारी रख्षा करता है इस गैस सेफटी डिवाइस को अपने नॉर्मल रेगूलेटर की तरह ही फिक्स कर सकते हैं इसके बाद रेगूलेटर को इसके उपर फिक्स करना होगा अब मीटर जीरो पर है इसके बाद दोनों नॉप्स को आउन करें अन करने के बाद इस मीटर को दो बार प्रेस करेंगे तो आटोमाटिकली गैस टो तक पहुँचेगा। प्रेस करने के बाद मीटर को हम देखेंगे तो इस वक्त सिलेंडर में कितनी मात्रा में गैस है ये हम जान पाएंगे। Normally, cylinder से 640 pounds pressure की मात्रा में gas बाहर आता है. उसे हमें normal regulator की द्वारा 320 pounds की मात्रा में store तक gas पहुँचाता है. लेकिन अपने gas safety device को fix करने के बाद ध्यान देंगे, तो आपको 160 pounds कम करके gas को बाहर पहुचाता है. ध्यान दीजिए इसके द्वारा आपको 30 दिनों तक आने वाली gas, अब 40 दिनों तक तो ज़रूरी आएगी. हम normally store को जला कर उस पर दूद या दूसरी चीज रख कर बाहर चले जाते हैं, तो हो सकता है दूद उबल कर store off हो जाए. इस तरह off होने के बाद अगर हम normal regulator यूज़ कर रहे हों, तो उससे gas पुरा बाहर निकलेगा और वो बाहर निकल कर अगर आप ध्यान दे, तो हवा से भारी होने के कारण फर्ष पर पूरी तरह से फैल जाएगा. आप घर के अंदर आकर switch on करे या दोबारा माचिस की तीली जलाएंगे, तो आग से होने वाले खत्रों के chances और अधिक हो जाते हैं. लेकिन हमारे gas safety device के इस्तिमाल से आप गौर करेंगे तो आप पाएंगे, कि इस तरह के आग के हाथ से बिल्कुल भी नहीं होंगे. लेकिन बर्नर के पास जब ले जाओंगे, तब ही बर्नर जलता है. आपने देखा ना, यही है हमारे gas safety device की speciality. इस प्रकार बर्नर पर बरतन को रखने के बाद, हमें बच्चों का ख्याल रखना पड़ता है, यह दूसरे काम करने होते हैं. ऐसे समय में अगर आपके stroke tube में छेद हो जाए या फिर वो कट हो जाए, तो automatically थोड़ी ही देर में gas पूरा फैल कर बहुत बड़े आपके हाथ से होने के chances और अदिक हो जाएंगे. लेकिन अपने gas safety device के होते आप गौर करेंगे, तो हाथ से की कोई बात ही नहीं है. आप खुदी देख लीजे, आपने देखा ना बस इतना ही, तो automatically 5-10 minutes में हमारा ये device पूरी तरह cut off कर देता है. आप देख रहे हैं कि हमारा बनर जल रहा है और घर के बच्चे खेल खेल में अगर इस tube को खीज दे, या फिर अचानक इस प्रकार भूल चूक से ये cut भी हो गया तो आप देखेंगे, कि automatically हमारा ये store अपने आप off हो जाता है. देखा ना, अभी आपके सामने ही आपका store off हो गया है, उसी प्रकार अगर आप मीटर की सुई पर गौर करेंगे तो आप देख पाएंगे 0, end point आ गया. अब इस वक्त अगर आप देखेंगे, normally जब ये tube cut हो गया हो, तो अचानक tube के cut होने के तुरंद बाद gas leak हो जाती है, ऐसे वक्त में अगर हम store on करेंगे, तो बहुत बड़ा आग का हाथ सा हो गया आपने सोचा होगा. लेकिन आप खुदी देख लीजे, आप ही के आँखों के सामने, यहाँ आँख को दिखाती हूँ, कुछ भी नहीं हुआ. कारण है, आप खुद जानते है, gas safety device. कारण की बिना अगर gas leak हो जाये, तो यह device कितनी जल्दी cut off करता है, यह बात में खुद आपको दिखाने वाली हूँ. आपने देखाना कितना अद्बुत है, इतने कम समय में इसने cut off कर दिया. इसकी बावजूत भी अगर कोई हादसा हो जाये, तो आपके लिए है 2 करोड का life insurance. पूरे 3 साल की guarantee और 30 साल का life time. इससे बहतेर रक्षा कवच और कहाँ? ओरियंस का GST, रसोई घर का रक्षा कवच.